जापान की दिग्गज वाहन निर्माता टोयोटा मोटर्स ने हाल ही में अपनी दो seater C plus pod electric car का खुलासा किया है। यह इलेक्ट्रिक कार कम दूरी की शहरी परिवहन को ध्यान में रखकर तैयार की गई है। जापान के बाजार में C+pod की बिक्री अगले साल की शुरुआती महीनों में शुरू की जाएगी। यह इलेक्ट्रिक कार कंपनी की जीरो एमिशन मोबिलिटी की नीति के तहत लॉन्च की जाएगी। जापान में इसे दो और तीन कलर टोन में उपलब्ध किया जाएगा। C+pod को पावर देने के लिए इसमें नौ दशमलव शून्य छह के डब्ल्यू एच का लिथियम आयन बैटरी पैक लगाया गया है, जो फुल चार्ज पर इसे एक सौ पचास किलोमीटर तक की रेंज देता है। इस इलेक्ट्रिक कार की टॉप स्पीड साठ किलोमीटर प्रति घंटा है। डॉट C+pod शहरी ट्रैफिक के लिए कॉम्पैक्ट डिज़ाइन दिया गया है। इसके साइज की बात करें तो यह दो हज़ार चार सौ नब्बे मिमी लंबी, एक हज़ार दो सौ नब्बे मिमी चौड़ी और एक हज़ार पाँच सौ पचास मिमी ऊंची है। तुलनात्मक तौर पर देखा जाए तो यह टाटा नैनो से भी छोटी है। डॉट C+pod का टर्निंग रेडियस केवल तीन दशमलव नौ मीटर का है, जिसका मतलब है कि यह कम जगह में भी इसे आसानी से पार्क किया जा सकता है। डिज़ाइन की बात करें तो इसमें L E D headlights, L E D tail lights और L E D turn indicator दिए गए हैं। चार्जिंग इनलेट हेडलाइट के बीच स्थित है। इलेक्ट्रिक कार के वजन को हल्का रखने के लिए बाहरी पैनल फाइबर से बनाया गया है। Dot Toyota C plus pod के केबिन के अंदर एक हज़ार एक सौ मिमी की जगह है, जो ड्राइवर के साथ एक पैसेंजर के लिए पर्याप्त है। इसके डैशबोर्ड में ब्लैक और व्हाइट रंग दिया गया है और मुख्य ड्राइवर डिस्प्ले डैशबोर्ड के बीच में लगाया गया है। एयर कंडीशनिंग और अन्य कंट्रोल्स के लिए डैशबोर्ड के बीच में वर्टिकल पैनल दिया गया है। डॉट टोयोटा का कहना है कि C+pod एक ऐसी संरचना का उपयोग करता है जो कई घटकों में प्रभाव ऊर्जा को कुशलता से फैलाता है और अवशोषित करता है और फ्रंटल, साइड या रियर प्रभावों की स्थिति में सुरक्षा सुनिश्चित करता है। अन्य वाहनों का पता लगाने के लिए एक पूर्व टकराव सुरक्षा प्रणाली को मानक के रूप में शामिल किया गया है। डॉट टोयोटा का दावा है कि दो सौ वी सोलह आउटलेट का उपयोग करते समय C+pod को लगभग पाँच घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है, जबकि दो सौ वी सिक्स आउटलेट का उपयोग करने पर इसे लगभग सोलह घंटे में चार्ज किया जा सकता है।